साउथ एफ्रीका के साथ T20 सीरीज जीतने के बाद तीन मुकाबलों की ODI श्रिंखला में वो कौन सा होगा अकेला भारती एखिलाडी जो पड़ेगा पूरी साउथ एफ्रीका की टीम पर भारी उसके बारे में करेंगे बाद चीत किस तरह से रहने वाला है ODI का सारा स्केडियूल वो भी आपको बताएंगे इस वीडियो में अंतक बने रहेगा हमारे साथ क्रिकेट इन इंडिया के चानल पर हैं आप मैं हूँ आपके साथ लक्षित जहां हम सभी ने एक तरफ देखा है भारती क्रिकेट टीम ने 2-1 से T20 श्रंकला को अपने नाम कर लिया है तो खेले जाने वाली है 6 अक्टूबर से शिखर धवन की कपतानी में तीन मुकाबलों की ODI सीरीज तीन मुकाबले होंगे 6 तारीक को पहला मुकाबला खेला जाएगा 9 तारीक को दूसरा मुकाबला होगा और 11 तारीक को इस सीरीज का तीसरा मुकाबला खेला जाएगा आपको बता दिया जाए भारती ये समय के नुसार कि तीनों मुकाबले दुपहर को डेड़ बजे शुरू हो जाएंगे जहां एक बजे इस मुकाबले का टॉस होगा लेकिन कौन सा वो एक लौता भारती खिलाडी है जिस पे नजरें इस श्रिंकला में कुछ ज्यादा माइनों में रहने वाली है क्योंकि जब ये खिलाडी को जगा नहीं मिली थी भारत की T20 वर्ल्ड कप की स्कौर्ड ऐस्टेलिया साउथ अफरीका के सामने होने वाली T20 सीरीज में तो इसके फैंस ने मचाया था काफी ज्यादा हड़कम आप समझ चुके होंगे यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ संजू सैमसन की विकेट कीपिंग बैटर संजू सैमसन इसने तीन-चार सालों में IPL में काफी बहतरीन परफॉर्मेंस दिया है तक कि इस साल अपनी कप्तानी में संजू सैमसन राजस्तान रॉयल्स को फाइनल्स में भी ले गए अगर IPL को पीछे शोड़ दिया जाए और हाली की बात की जाए संजू सैमसन का बला बहतरीन अंदास में बोला था का रहा है जो दर्शाता है कहीं ना कहीं संजू सैमसन वह खिलाडी है जिसका टी-20 में बला काफी गरज के बोल रहा है और ODI में जाते हुए भी ये खिलाडी अपने मौके पर चौका जरूर लगाएगा क्या लगता है आपको संजू सैमसन वह खिलाडी जो विकिट कीपिंग और बल्ले के साथ पड़ेगा अकेले दम पर साथ अफरीका पर भारी या किसी और खिलाडी पर होंगी आपकी नजरें दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन्स में और जाती में सब्सक्राइब कर दीजिए मैं यूट्यूब पे पॉलो कर लीजिए फेस्बुक पे जानने के लिए क्रिकिट से झालेका जारीका पॉलो कर दीजिए अभिलो कर दो हमें यूब प्राइब कर दो राय हमें यूब पर जाती उपकी ठे गयो और भीजिए पॉलो कर दुबूब